हेलो, आज की वीडियो का टॉपिक है हमारा Undue Influence, अनुचित प्रभाव। इसके बारे में जो है under section 16 of Indian Contract Act 1872 बताया गया है कुछ। A contract is said to be induced by undue influence where the relation subsisting between the parties are such that one of the parties is in a position to dominate the will of the other and uses that position to obtain an unfair advantage over the other. तो कहने का क्या मतलब है कि एक अनुबंध अनुचित प्रभाव से प्रेरित हुआ कहा जाएगा। कब कहा जाएगा? जहां पक्षकारों के मध्य इस तरह का संबंध है कि उनमें से एक पक्षकार दूसरे पक्षकार की इच्छा को प्रभावित करने की स्थिति में है और अनुचित लाभ पाने के लिए वह दूसरे पक्षकार पर उस स्थिति का प्रयोग में लाता है। कि ऐसा है कि Contract में हम कहेंगे कि Undue Influence का इस्तेमाल किया गया है, पर कब कहा गया, कब कहा जाएगा? जब जो है दोनों जो पार्टीज हैं उनके बीच में एक ऐसा रिलेशनशिप एग्जिस्ट करता है जिसमें एक पार्टी के पास अथॉरिटी है, पावर है कि वो दूसरी पार्टी को डोमिनेट कर सकती है, and the will to dominate the will of the other, कि वो एक पार्टी जो है दूसरे पार्टी की इच्छा को Influence कर सकती है, प्रभावित कर सकती है। एंड उस इच्छा को जो प्रभावित करने की शक्ति उस पहली वाली पार्टी के पास है, वो इसलिए कर रही है कि ताकि वो उस दूसरी पार्टी को साथ से जो है कुछ अनुचित लाभ, अनफेयर एडवांटेज ले सके और उसको Contract में एंटर करवा सके। तो अगर ऐसा है कि दोनों पार्टीज में से के बीच में कोई ऐसा रिलेशनशिप एग्जिस्ट करता है जिसमें एक के पास अथॉरिटी है, दूसरे को जो है वो डोमिनेट कर सकता है, और उस डोमिनेशन का, उस पोजीशन का पहले वाली पार्टी इसलिए इस्तेमाल करती है ताकि उस Contract में दूसरे पर्सन को एंटर करवा के कोई Undue एडवांटेज, अनुचित लाभ जो है उसमें से उठाया जा सके, तब हम कहेंगे कि contract is induced by undue influence. तो इसके बारे में जो है इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स इसकी Definition से निकल कर आ रहे हैं। तो वो क्या क्या है कि एग्जिस्टेंस ऑफ रिलेशनशिप, कि दोनों पार्टीज के बीच में कोई ना कोई रिलेशनशिप होना जरूरी है कि जिसमें जो है वो दिखे, पता चले कि एक पर्सन जो है वो दूसरे पर्सन की इच्छा को, विल को प्रभावित कर सकता है, कि उसके ऊपर जो है वो प्रेशर, Undue Influence का इस्तेमाल कर सकता है, उसको प्रेशराइज कर सकता है और उससे जो है वो अपने अनड्यू एडवांटेज लेने के लिए उसको Contract में एंटर करवा सकता है। इस तरह का रिलेशनशिप उनके बीच में होना चाहिए। And one person dominates the will of the other, की जो एक पर्सन है वो दूसरे की विल को, दूसरे की इच्छा को जो है वो प्रभावित करता है और उसने अपनी इस शक्ति का प्रयोग किया है। और उसकी जो इंटेंशन है डोमिनेटिंग पार्टी की, वो डोमिनेटिंग पार्टी की जो, जो इच्छा प्रभावित करने वाली शक्ति जिसके पास है, वो जो डोमिनेटिंग पार्टी है वो इस, इस अपनी डोमिनेंस का इस्तेमाल इसलिए करती है कि ताकि दूसरा, दूसरी पार्टी जो है वो Contract में उसके साथ एंटर हो जाए। एंड इसमें क्या है कि Burden of proof की बात आती है कि Burden of proof का मतलब है कि किसको प्रूव करना पड़ेगा। Burden of proof का मतलब है कि किसको ये बात कोर्ट में प्रूव करनी पड़ेगी कि Undue Influence का इस्तेमाल हुआ है। तो Undue Influence का इस्तेमाल जो है उस Contract में हुआ है, तो उसके लिए जो है जो aggrieved party, जो पीड़ित पक्ष है, wanting to avoid the contract due to undue influence has to prove that, कि जो aggrieved party है, जो पीड़ित पक्ष है, उसको जो है वो अगर वो Contract को पूरा नहीं करना चाहता है कि वो कहता है कि जो है उस पर उसमें Undue Influence का इस्तेमाल हुआ है, तो उसको जो है ये प्रूव करना पड़ेगा कि the part the other party was in the position to dominate the will, कि उसको ये प्रूव करना पड़ेगा कोर्ट में कि जो दूसरी पार्टी है उस पार्टी ने जो है उसको उस वो इस स्थिति में है कि उसकी इच्छा को प्रभावित कर सकती है, and the other party actually took the undue advantage of that dominant position, और साथ ही जो है वो दूसरी पार्टी ने उस पोजीशन का फ़ायदा उठाया है, गलत फ़ायदा उठाने के लिए जो है उसका इस्तेमाल किया है। तो जो पीड़ित पक्ष है उसको दो चीज़ें प्रूव करनी पड़ेंगी। अगर वो Undue Influence की वजह से Contract को छोड़ना चाहता है, अवॉइड करना चाहता है, उसमें अपने प्रॉमिस को पूरा नहीं करना चाहता है, तो पीड़ित पक्ष को ये कोर्ट में प्रूव करना पड़ता है। Burden of proof मतलब कि किसको जो है वो कोर्ट में प्रूव करना पड़ेगा। तो पीड़ित पक्ष को प्रूव करना पड़ेगा कि जो दूसरी पार्टी है वो इस पोजीशन में थी कि वो उसकी इच्छा को प्रभावित कर सकती थी और उस दूसरी पार्टी ने एक्चुअल में जो है इस Undue एडवांटेज को लेने के लिए अपनी उस डोमिनेंट पोजिशन का इस्तेमाल किया है। तो ये Burden of proof जो है that lies on aggrieved party, पीड़ित पक्ष के ऊपर जो है वो ये Burden of proof रहता है कि उसको प्रूव करना पड़ेगा। तो अब हम कहें कि when can a person have dominant position over the will of the other, कि कब ये कहा जा सकता है कि एक व्यक्ति के ऊपर जो है, एक व्यक्ति के पास जो है वो दूसरे की इच्छा को प्रभावित करने की शक्ति है या उस स्थिति में है कि वो एक पर्सन दूसरे पर्सन की इच्छा को प्रभावित कर सकता है। तो उसके लिए क्या है कि उनके पास जो है वो कुछ अथॉरिटी होनी चाहिए, कुछ पावर्स हो, कुछ अथॉरिटी हो, तभी ये कहा जा सकता है कि एक पर्सन दूसरे की पावर को, दूसरे की विल को Influence कर सकता है। तो इसमें कुछ एग्जांपल्स हैं जिससे थोड़ा सा शायद आपको समझ में आ जाएगा कि कब हम कह सकते हैं कि Undue Influence का इस्तेमाल किया गया है। तो पहला जो है वो authority can be a real authority, की रियल अथॉरिटी भी हो सकती है कि वास्तविक तौर पे जो है उसके पास अथॉरिटी है, पावर है, या डोमिनेंस रखने की, डोमिनेंस करने की, डोमिनेट करने की शक्ति वो रखते हैं। तो उसमें कौन कौन सी आ गई, मास्टर एंड सर्वेंट की जो मालिक है और जो नौकर है। अब मालिक के ऊपर डिपेंड करती है नौकर की नौकरी, नौकरी का नौकर का जो रोजगार है वो मालिक के ऊपर डिपेंड करता है। तो उस रोजगार के <clears throat> को देने के बदले में जो है वो मालिक सर्वेंट से हो सकता है कि कुछ Undue एडवांटेज ले सकता है। तो दूसरा हो गया income tax officer over the assessee. तो असेसी क्या है कि जो करदाता है, तो करदाता जो है इनकम टैक्स ऑफिसर जो आयकर अधिकारी है उसके कंट्रोल में होता है, और वो इनकम टैक्स ऑफिसर जो है उस असेसी से, उस करदाता से जो है वो अपनी इच्छा के अनुसार जो है कुछ भी करवा सकता है। तो उसको Undue एडवांटेज लेने के लिए कि खुद फ़ायदा उठाने के लिए जो है असेसी के साथ जो है वो Contract में एंटर हो सकता है। या अथॉरिटी जो है, इस तरह के बहुत सारे एग्जांपल्स हो सकते हैं, बट इसमें एक दो एग्जांपल ही हैं कि मतलब जिसके पास ये पहले वाली जो अथॉरिटी है उसके पास जो है वो कंट्रोल है सेकंड वाली पार्टी का। तो मास्टर के पास, मालिक के पास नौकर का पूरा कंट्रोल होता है। ऐसी जैसे इनकम टैक्स ऑफिसर है तो उसके पास जो है वो असेसी का पूरा कंट्रोल है और वो उससे जो है Undue एडवांटेज ले सकता है। तो अगर इन दोनों के बीच में Contract होता है तो ये हो सकता है कि इनकम टैक्स ऑफिसर ने जो है उस असेसी के से जो है वो Contract किया है और उसमें जो है वो Undue एडवांटेज लेने की कोशिश की है। बट प्रूव इसको असेसी को ही करना पड़ेगा कि इस इनकम टैक्स ऑफिसर और इसके बीच में ऐसा रिलेशन था और इसने जो है इस इनकम टैक्स ऑफिसर ने उस Undue एडवांटेज को लेने के लिए जो है Contract में इसको फोर्स किया था। Then authority can be fiduciary authority, विश्वास के ऊपर भी uh, जो है सच्चाई के ऊपर विश्वास का जो संबंध है, सच्चाई का और विश्वास का, तो उस विश्वास के संबंध के ऊपर भी जो है वो अथॉरिटी हो सकती है। जैसे डॉक्टर और पेशेंट, तो डॉक्टर के पास वैसे रियल रियल अथॉरिटी तो पेशेंट की नहीं है, बट फिर भी जो है वो डॉक्टर के कंट्रोल में जो है पेशेंट रहता है। विश्वास का रिश्ता है दोनों के बीच में कि पेशेंट को लगता है कि जो है डॉक्टर मुझे ठीक कर देगा, तो डॉक्टर जो है उसने उसकी बीमारी ठीक की है, उसकी जान बचाई है, तो इस तरह से पेशेंट और डॉक्टर के बीच में जो है एक विश्वास का रिश्ता बन जाता है और <clears throat> डॉक्टर जो है उस पेशेंट से जो है Undue एडवांटेज ले सकता है। या गार्डियन और Minor की जो एक अभिभावक है वो अवयस्क से जो है वो कुछ Undue एडवांटेज ले सकता है, क्योंकि वो उसकी विल को Influence कर सकता है और उसको जो है मेंटली जो है कंट्रोल कर सकता है। Then landlord and tenant, landlord मालिक और किराएदार के बीच में भी इस तरह का रिलेशन हो सकता है। तो बेसिकली कहने का क्या मतलब है कि जो अपने अगर आप देखें कि Undue Influence और जो पिछली वीडियो में मैंने आपको Coercion उत्पीड़न के बारे में बताया था, तो Coercion और में या Undue Influence में जो मेन डिफरेंस क्या लग रहा है कि जो Coercion है उसमें जो है डराना और धमकाना होता है, फिजिकल थ्रेट उसमें दी जाती है या तो उसको पर्सन को या फिर उसकी प्रॉपर्टी को, और इसमें जो है वो मानसिक तौर पर जो है उसकी विल को प्रभावित किया जाता है कि मानसिक रूप से जो है उसको प्रभावित किया जाएगा कि वो Contract में एंटर हो और ये जो जिनके पास अथॉरिटी है उन अथॉरिटीज को जो है Undue एडवांटेज उस Contract से मिल सके। या spiritual adviser and a devotee, कि स्पिरिचुअल एडवाइजर की जो धार्मिक गुरु हैं वो अपने डिवोटीज से जो है Undue एडवांटेज ले सकते हैं। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि जो डिवोटीज हैं, जो उनके भक्त हैं, वो अपने स्पिरिचुअल एडवाइजर के, धर्म गुरु की जो है वो पूरी बात मानते हैं। अब वो उनकी पूरी बात मानते हैं तो जैसा वो कहते हैं उसके अकॉर्डिंगली डिवोटीज वो काम करने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो इस तरह से अगर इन दोनों के बीच में Contract होता है तो ये लगता है कि इन्होंने जो है इनके बीच में एक ऐसा रिलेशन एग्जिस्ट करता है जिसमें वो स्पिरिचुअल एडवाइजर उस डिवोटी की इच्छा को Influence कर सकता है। Then अब बात आ जाती है remedies for the aggrieved party in case of undue influence की जो aggrieved party है, जो पीड़ित पक्ष है, अगर उसका साथ जो है वो Undue Influence का इस्तेमाल किया गया है, उसकी इच्छा को जो है प्रभावित किया गया है, तो उसके पास क्या उपचार बचते हैं, तो या क्या इफेक्ट्स हैं इस Undue Influence के। तो पहला जो है that is rescission of Contract, अनुबंध को रद्द करना। तो पहली तो बात है कि वो जो है जिसकी सहमति जो है वो स्वतंत्र सहमति नहीं है, वो चाहे तो उस Contract को कैंसिल कर सकता है, रद्द कर सकता है, Contract को अवॉइड कर सकता है, अपने प्रॉमिस को पूरा करने से मना कर सकता है। बट वही बात आती है कि Burden of proof उसी के ऊपर रहेगा, aggrieved party के ऊपर रहता है, पीड़ित पक्ष के ऊपर रहता है, उसको कोर्ट में प्रूव करना पड़ेगा कि उसकी जो कंसेंट ली गई थी that was influenced by undue influence, तब जो है वो उस Contract को रद्द कर सकता है। दूसरी बात आती है intervention of court. Intervention of court का मतलब कि न्यायालय का हस्तक्षेप। न्यायालय का हस्तक्षेप होने से क्या है कि जो उसमें कुछ अनड्यू एडवांटेजेस लिए गए हैं वो वापस करने पड़ते हैं। जो मेन अथॉरिटी जिसके पास थी उसको जो है क्या करना पड़ेगा, जो उसने अनड्यू एडवांटेज उस Undue Influence की वजह से उठाए हैं वो उसको वापस करने पड़ते हैं। साथ ही अगर कोर्ट चाहे तो क्या है कि अगर साथ ही जो है वो कोर्ट अगर चाहे तो उसमें से जो भी अनड्यू एडवांटेजेस हैं या जो टर्म्स एंड कंडीशन कोर्ट को लगता है कि इस Contract में ठीक नहीं है, उनको हटा के बाकी के Contract को अगर चाहे तो कोर्ट उसको जो है वो एनफोर्सिएबल बना सकती है कि बाकी का Contract जो है वो पूरा किया जाए। तो कुछ टर्म्स एंड कंडीशन को सेट असाइड रख के बाकी के Contract को जो है वो कोर्ट कह सकती है कि इसमें से डिफेक्ट्स जो है रिमूव कर दिए गए हैं और अब जो है इसको एनफोर्स कराया जा सकता है। तो वो कोर्ट के ऊपर डिपेंड करेगा, terms and condition of contract के ऊपर डिपेंड करेगा कि कोर्ट जो है वो क्या डिसीजन लेगा। बट एक जो ऑप्शन उसके पास रहता है पीड़ित पक्ष के पास कि वो अनुबंध को रद्द कर सकता है, बट वो ऑप्शन रद्द करने का तभी है कि उसको पहले कोर्ट में प्रूव करना पड़ेगा कि उसकी जो कंसेंट है that was influenced by undue influence. Then हमारे पास आ जाता है इसमें डिफरेंस कर लेते हैं Coercion एंड Undue Influence के बारे में। Coercion एंड Undue Influence की इसके बीच में क्या डिफरेंस है, उत्पीड़न और अनुचित प्रभाव, इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है। तो बेसिस यहाँ पे मैंने लिखे हैं, बाकी एक्सप्लेनेशन आपने आ, सुन के ध्यान रखनी है। तो मीनिंग क्या है कि मीनिंग का मतलब जैसे मैंने बताया था कि Coercion में क्या होता है कि उसको डराया जाता है, धमकाया जाता है और या उसकी संपत्ति को रोक लिया जाता है या संपत्ति को नुकसान पहुंचाने की धमकी दी जाती है या संपत्ति को रोक लेने की धमकी दी जाती है और वो काम किए जाते हैं जिनको जो है वो इंडियन पीनल कोड के अंदर जो है वो भारतीय दंड संहिता के अंदर जो है उसको वर्जित किया गया है। वो Coercion में इस तरह के काम किए जाते हैं। और Undue Influence में क्या है कि दोनों पार्टीज ऐसी होती हैं जिसमें जो है वो एक दोनों पार्टीज के बीच में एक रिलेशन एग्जिस्ट करता है और एक पार्टी जो है अपने उस अथॉरिटी का, अपनी उस पावर का इस्तेमाल करती है दूसरी पार्टी को Contract में एंटर करवाने के लिए। जैसे मैंने बताया था ना कि धार्मिक गुरु है और उसका कोई डिवोटी है, तो वो जो डिवोटी है वो अपने धार्मिक गुरु की जो है वो पूरी बात मानता है कि जैसे उसको कहा जाएगा वैसे करेगा। तो जैसे उस धार्मिक गुरु उसको कहेगा वैसा ही जो है वो डिवोटी कर लेगा। तो उसकी जो डिवोटी की जो कंसेंट है that can be influenced by that धार्मिक गुरु की, उस धार्मिक गुरु से के द्वारा जो है उस कि स्पिरिचुअल एडवाइजर के, के थ्रू जो है उसकी कंसेंट को Influence किया जा सकता है। Then governing section, जो Coercion है that is defined under section 15 and undue influence is defined under section 16 of Indian Contract Act. Then third जो है इसमें थ्रेट, धमकी। तो इसमें जो है अगर जैसा मैंने पहले बताया, बीच में आपको वीडियो के बीच में बताया था कि Coercion में जो है वो धमकी कैसी दी जाती है, शारीरिक तौर पे दी जाती है, फिजिकल थ्रेट दी जाती है। फिजिकल थ्रेट मींस कि उसको पर्सन को या पर्सन के किसी रिलेटिव को या उस पर्सन की किसी प्रॉपर्टी को जो है नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जाती है। बट Undue Influence में जो है वो डोमिनेटिंग पार्टी जो है उसको मेंटली Influence करती है। क्या करती है? मेंटली Influence करती है, मेंटल थ्रेट इसमें आ जाती है। Then technical technique used, किस टेक्निक का uh, प्रयोग किया जाता है, तो इसमें क्या है कि Coercion में uh, जो पहला पक्ष है वो दूसरे पक्ष को डराता है। क्या करता है कि पहला पक्ष जो है वो दूसरे पक्ष को डराने की कोशिश करता है, डराता है, फिजिकली उसको डराता है। और Undue Influence में क्या है कि वो अपनी जो उसकी पावर है, जो उसकी पोजीशन है, वो अथॉरिटी उसका इस्तेमाल करती है। Then stranger, जो Coercion है उसमें एक अजनबी द्वारा भी किया जा सकता है और अजनबी भी कर सकता है, कि अजनबी से भी करवाया जा सकता है और अजनबी के लिए भी हो सकता है कि मतलब कि जरूरी नहीं है कि जिसने उस Coercion का यूज किया है वो उस Contract की पार्टी हो, तो ऐसा जरूरी नहीं होता कि जो है Contract की पार्टी हो। जैसे मैंने बताया था कि ए ने जो है वो बी को आ, के साथ Contract करना था, तो ए और बी के बीच में Contract होना था, सी ने जो है वो बी को धमका दिया कि आप जो है वो ए के साथ Contract कर लो, अगर नहीं करोगे तो फिर मैं आपकी वाइफ को, आपके बच्चे को, आपकी प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचा दूंगा या उसको नुकसान पहुंचा सकता हूं। तो इस तरह से जो है वो सी जो है पार्टी नहीं है Contract की, बट फिर भी जो है उसको Influence कर सकता है। और ऐसे ही डायरेक्टली बी को भी धमकाया जा सकता था कि वो जो है वो बी को धमका रहा है कि मैं आपको नुकसान पहुंचा दूंगा या आपको गोली मार दी जाएगी या आपको नुकसान पहुंचा दिया जाएगा, आपकी प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचा दिया जाएगा, तो वो डायरेक्ट हो गया। बट हो सकता है कि उसको बी को डायरेक्ट नुकसान ना पहुंचा के उसके किसी रिलेटिव को, उसके वाइफ को, उसके पेरेंट्स को, उसके बच्चों को नुकसान पहुंचाने के लिए भी धमकाया जा सकता है। तो जो इसमें स्ट्रेंजर हो सकता है कि धमकाने वाला, वो धमकी देने वाला जो है या उसका गलत काम को करने वाला पर्सन जो है वो स्ट्रेंजर हो सकता है, या जिस को धमकाया जा रहा है, डराया जा रहा है, वो भी जो है जिस चीज के लिए डराया धमकाया जा रहा है वो पर्सन जो है Contract का अजनबी हो सकता है, Contract के लिए स्ट्रेंजर हो सकता है, मतलब Contract की वो पार्टी नहीं है। स्ट्रेंजर का मतलब है कि वो Contract में पार्टी नहीं है, तो उसको हम कहेंगे स्ट्रेंजर है Contract के लिए। और जो Undue Influence है उसमें क्या होता है कि जो पीड़ित पक्ष और एक जो है वो पावरफुल पक्ष है, तो जो पावरफुल पक्ष है, जो पावरफुल अथॉरिटी है, वो अथॉरिटी जो है वो कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टी होती है। जो अथॉरिटी है वो कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टी है कि जैसे इसकी Definition में भी कहा गया था कि Undue Influence में क्या है कि दो दोनों जो पार्टीज़ हैं उनके बीच में ऐसा रिलेशनशिप एग्जिस्ट करना चाहिए कि जिसमें एक पार्टी दूसरे पार्टी की इच्छा को Influence कर सकती है। तो that means कि जो अनुचित प्रभाव है उसमें जो है वो दोनों पार्टीज़ जो हैं Contract का हिस्सा होती हैं, उसमें स्ट्रेंजर नहीं आता, मतलब Contract के बाहर वाला पर्सन नहीं होगा। Then consequences की प्रभाव क्या है, तो प्रभाव में क्या है कि अगर Coercion से सहमति ली गई है तो वो अनुबंध की समाप्ति कर सकता है या प्रत्यास्थापन हो सकता है। तो अनुबंध की समाप्ति की उसको जो है वो Contract को खत्म कर सकता है, और या फिर रेस्टिट्यूशन की जो उसमें से उसने प्रॉफिट्स लिए हैं या उसको लॉस उठाना पड़ा है उसको जो है वो वापस ले सकता है। और इसमें Undue Influence में क्या है कि अनुबंध की समाप्ति का तो अधिकार है ही है, बट इसमें जो है वो कोर्ट की इंटरवेंशन हो सकती है, और जब कोर्ट इंटरवीन करती है तो कोर्ट ये डिसाइड करेगी कि उसकी टर्म्स एंड कंडीशन ठीक है या नहीं है। तो अगर कोर्ट को लगता है तो कोर्ट जो है उसमें से जो अनड्यू कंडीशंस हैं जो सही नहीं है, जिनमें लगता है कि कोर्ट को इन कंडीशंस को जो है वो अनुचित प्रभाव का इस्तेमाल करते हुए यूज किया गया है, तो कोर्ट उन कंडीशंस को उसमें से हटा सकती है और बाकी के Contract को जो है वो एनफोर्सिएबल बनाया जा सकता है। Then इसका कोई एग्जांपल ले लेते हैं। तो जैसे एग्जांपल में क्या है कि ए ने जो है वो बी को अनुबंध में दाखिल होने के लिए गोली मारने की धमकी दे दी कि ए ने जो है वो बी को कहा है कि मैं आपको शूट आउट शूट कर दूँगा अगर आप मेरे साथ Contract में एंटर नहीं होते। तो ये हो गया Coercion की डराना धमकाना। और जो आपका Undue Influence है, तो Undue Influence में क्या है कि जैसे ए कोई मालिक है, मालिक ने जो है वो कोई बल का प्रयोग नहीं किया और अपने नौकर को कहा है कि तू जो है मेरे साथ इस Contract में एंटर हो जा और मेरे घर का जो है वो काम करेगा और इसके बदले में मैं तेरे को इतने, जैसे उसकी जो सैलरी बनती है उसके बजाय जो है कम सैलरी में उसको रख लेता है। या कहता है कि जी मैं तेरे नौकर को कहता है कि मैं तेरे बच्चे को भी नौकरी भी दे दूँगा, पर उसकी जो तनख्वाह जैसे मान लो बन, बनती तीन हज़ार रुपये, कहता है तेरे को मैं एक हज़ार रुपये महीना ही दिया जाएगा। तो इस तरह से जो है वो मालिक उस नौकर को जो है बल का प्रयोग ना करते हुए बट अपनी पावर का इस्तेमाल करते हुए किसी Contract में एंटर करा लेता है। या जो कोई धार्मिक गुरु है वो अपने किसी चेले को कहता है कि जी तुम इतनी डोनेशन जो है वो मेरे इसमें ट्रस्ट में कर दो, तो वो नहीं उसका कोई फायदा है डिवोटी का, बट फिर भी जो है उसमें ट्रस्ट में डोनेशन करने के लिए वो Contract में एंटर हो जाता है, तो उसको हम बोलेंगे कि Undue Influence का इस्तेमाल किया गया। Then criminal act, जो उत्पीड़न है यानी कि Coercion का इस्तेमाल किया गया है, तब वो एक क्रिमिनल एक्ट बन जाता है, क्योंकि उसके बारे में क्या कहा गया है कि वो भारतीय दंड संहिता में जो है उस काम को करना वर्जित है। बट जो Undue Influence है that is not a criminal act, की उसको जो है वो क्रिमिनल एक्ट नहीं माना जाता। तो यह है आज की वीडियो में कि आपको मैंने बता दिया Undue Influence के बारे में। Coercion के बारे में देखना होगा तो आप जो है वो पिछली मेरी वीडियो है उसको चेक कर सकते हैं, और आज जो है इन दोनों का डिफरेंस भी मैंने आपको बता दिया कि बेसिकली उत्पीड़न और अनुचित प्रभाव में Coercion और Undue Influence में क्या अंतर है। Okay, thank you.